साथियों, स्वागत है आप सबका Career Makers चैनल पर। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूं कि हमारे जो वीडियोस हैं उन्हें आप लगातार देख रहे हैं और हमारी हौसला अफजाई कर रहे हैं। यहां मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं, अभी railway के लिए हम जो क्लासेस चला रहे हैं उसमें पहली दो क्लासेस और चार क्लासेस हो चुकी है। दो टॉपिक्स हमने उसमें कवर किए थे, introduction of numbers, division and divisibility. आज तीसरे टॉपिक Fractions and Decimals की पहली क्लास में हम बात करेंगे भिन्नों से संबंधित। और जब हम बात भिन्नों की करते हैं तो आप लोग अक्सर देखते होंगे लगभग लगभग हर पेपर में जिन लोगों ने भी मॉक टेस्ट दिया हुआ है वहां पर भिन्नों की तुलना से संबंधित सवाल जरूर पूछे जाते हैं और हमारे बच्चे उन सवालों को कर तो लेते हैं, भाई क्या है, हरों का एलसीएम निकाला और कंपेयर करके लिख दिया। लेकिन सवाल वास्तव में आपसे ये डिमांड नहीं करता। कोई भी एग्जामिनेशन में पूछा जाने वाला कोई भी सवाल वास्तव में 30 सेकंड से कम समय में अगर वो हल हो रहा है तो वो तो अच्छा है, लेकिन अगर वो एक मिनट से ज्यादा का समय ले रहा है मतलब वो सवाल स्किप करने के लिए। और ये सवाल ऐसा है जो हल तो 20 सेकंड में हो सकता है, लेकिन हमारे बच्चे उसको करने के लिए डेढ़ से दो मिनट का टाइम कंज्यूम करते हैं। आज हम आपको ऐसे तरीके बताने वाले हैं जिससे भिन्नों की तुलना से संबंधित सवालों को न केवल देख करके और कुछ सवालों को आप थोड़ी सी कलम चला करके हल कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं हम आज की क्लास, देखते हैं कि भिन्नों की तुलना से संबंधित सवाल किस किस तरह से आते हैं। पहला लाइन आपका ये रहा कि जब भिन्नों में अंश तथा हर का अंतर समान हो एवं हर अंश से अधिक हो तब बड़े अंकों से बनी भिन्न बड़ी तथा छोटे अंकों से बनी भिन्न छोटी होती है। When in fraction the difference between the numerator and denominator is equal and denominator is more than numerator, then fraction made up of big digits are big and fraction made up of small numbers are small. ठीक है, बड़े अंकों से बनी भिन्न बड़ी, छोटे अंकों से बनी भिन्न छोटी, लेकिन कब? जब अंश और हर का अंतर समान है और हर अंश से बड़ा है। ठीक है, जैसे मान लीजिए कोई सवाल आपको ऐसे दे दिया जाए, पांच बटे सात, ग्यारह बटे तेरह, सत्रह बटे उन्नीस, तीन बटे पांच, नौ बटे ग्यारह, ये भिन्न। अब आप देखिए, अगर मैं इन दोनों के अंतर की बात करूं, यहां देखिए सभी में जो हर है वो अंश से बड़ा है। यहां फर्क कितने कितने का है, यहां भी दो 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 का है। तो अब अगर आपसे बोला जाए कि इस भिन्न को आप बढ़ते क्रम में लिखिए तो हम क्या करेंगे, यहां ये देखेंगे कि सबसे छोटे अंकों से, चूंकि बढ़ते क्रम में हम सबसे छोटी भिन्नों को सबसे पहले लिखते हैं, तो यहां पर हम ये देखेंगे सबसे छोटे अंकों से कौन सी बनी हुई, तो कौन सी बनी हुई है, तीन बटे पांच, ये छोटी है। फिर इसके बाद कौन सी बनी हुई है, पांच बटे सात, ये हो गई पाँच बटे सात। फिर इसके बाद कौन सी बनी हुई है, कौन सी बनी हुई है, नौ बटे ग्यारह, नौ बटे ग्यारह। फिर कौन सी बनी हुई है, ग्यारह बटे तेरह, और फिर कौन सी बनी हुई है, सत्रह बटे उन्नीस। ठीक है, कई बार आपसे सीधा ये पूछ लिया जाता है सबसे छोटी भिन्न कौन सी है, कई बार आपसे पूछा जाता है सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है, और कई बार आपको ऑप्शन में दे दिया जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सी बढ़ते क्रम में है, असेंडिंग ऑर्डर में है, या कौन सी घटते क्रम में है, यानी डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो अगर अंतर समान है तो आपको ये बात याद रखनी है, बड़े अंकों से बनी भिन्न बड़ी होगी और छोटे अंकों से बनी भिन्न छोटी होगी। ठीक है, बात करते हैं अगले टाइप की। देखिए दूसरे टाइप के सवालों में जब भिन्नों के में अंश तथा हर का अंतर, ये भिन्न है एक्चुअली, अंश और हर का अंतर अलग अलग हो तब अंतर का एलसीएम निकालते हैं। ठीक है, when the difference between the numerator and denominator is different then calculate LCM of the difference. हर अंतर <coughs> का एलसीएम निकालना कैसे, जैसे देखिए मान लीजिए कोई संख्या आपको दे दी गई है ग्यारह बटे तेरह, फिर आपको दे दिया गया है एक बटे चार, फिर आपको दे दिया गया है तेरह बटे अठारह, फिर आपको दे दिया गया है इक्कीस बटे तेईस, फिर आपको दे दिया गया है इकतीस बटे, ये आपका है। अब यहाँ अगर मैं देखूं तो यहाँ पर जो डिफरेंस है, इन दोनों का जो डिफरेंस है वो दो है, इन दोनों का डिफरेंस तीन है, इन दोनों का डिफरेंस पाँच है, इन दोनों का डिफरेंस भी दो है और इन दोनों का डिफरेंस है तीन। अब मुझे इन सब का क्या निकालना है, एलसीएम। इन सब का मुझे क्या निकालना है, एलसीएम। तो दो, तीन और पाँच का जो एलसीएम है, क्योंकि तीनों के तीनों प्राइम नंबर्स हैं, तो एलसीएम निकालने के लिए मुझे इन तीनों को मल्टीप्लाई करना है। मतलब इनका जो एलसीएम होगा तो इसका मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, एलसीएम कितना हो जाएगा, थर्टी। अब आपने जो एलसीएम निकाला है वो इनका निकाला है, तो एलसीएम में आप जो भाग देंगे वो इन्हीं संख्याओं का देंगे, और जो गुणा करना है वो किस पे करेंगे, अंश में करेंगे, क्योंकि वही डिसाइड करेगा कि कौन सी संख्या बड़ी है और कौन सी संख्या छोटी है। ठीक है, अब आप देखिए दो में मैंने तीस में दो का भाग दिया तो पंद्रह आएगा, तो ग्यारह गुणे पंद्रह। ठीक है, तीन में देंगे दस आएगा तो एक गुणे दस, पांच में पांच का भाग देंगे तो छह आएगा तो तेरह गुणे छह, दो का भाग देंगे पंद्रह आएगा तो इक्कीस गुणे पंद्रह, तीन का भाग देंगे दस आएगा इकतीस गुणे दस। अब आप देखिए यहां पर ये कितना हो गया 165, यहां पर हो गया दस, यहां पर हो गया 78, यहां पर हो गया पंद्रह एक कम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस और एक इकतीस, और यहां पर ये हो गया तीन। अब आप देख लीजिए, अब ये डिसाइड हो चुका है कि इसमें कौन सा बड़ा है और कौन सा छोटा। मान लीजिए इसे मुझे घटते क्रम में लिखना हो तो सबसे बड़ी भिन्न को मैं सबसे पहले लिखूंगा, तो सबसे बड़ी भिन्न है मेरी इक्कीस बटे तेईस, ये सबसे बड़ी भिन्न है।
फिर उसके बाद 315 के बाद है 310, मतलब इकतीस बटे चौंतीस। फिर इसके बाद तीसरे नंबर की है 165, मतलब ग्यारह बटे तेरह। फिर इसके बाद कौन सी है 78, मतलब ये है तेरह बटे अठारह। और सबसे छोटी कौन सी है, तो सबसे छोटी है एक बटे चार, मतलब मेरा उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अगर केवल सबसे बड़ी भिन्न पूछा होता तो मैं दे-, बता देता इक्कीस बटे तेईस, अगर सबसे छोटी पूछा होता तो मैं बता देता एक बटे चार। तो जब कभी भी भिन्नों का एक तरीका मैंने आपको बताया कि अगर भिन्नों का अंतर समान है अंश और हर का, तो सवाल में कुछ भी नहीं करना है, केवल देखना है और टिक कर देना है। लेकिन अगर अंतर अलग-अलग है तो फिर आपको अंतर और अंतरों का एलसीएम निकालना है, उसमें अंतरों का भाग देकर के अंश के साथ न्यूमरेटर के साथ गुणा करके आपको वैल्यू निकाल लेनी। ठीक है, बात करते हैं अगले टाइप की। जो तीसरा टाइप है, तीसरे टाइप में क्या है, देखिए हर एवं अंश पांच, दो या पांच के गुणज हो, जब भिन्न में हर दो या पांच का गुणज हो तब दशमलव लगाकर भिन्नों की तुलना करते हैं। If the denominator in a fraction is a multiple of 2 and 5, then we compare the fractions by adding decimal. दशमलव लगा करके। इसके पीछे का जो लॉजिक है वो मैं आपको पहले बता दूं। देखिए 5 में अगर मैं 2 का गुणा करता हूं तो कितना आता है 10। 25 में अगर मैं 4 का गुणा करता हूं तो कितना आता है 100। 125 में अगर मैं 8 का गुणा करता हूं तो कितना आता है, यहाँ देखिए 1 5 और 1 2 मिलके 1 0, 2 5 और 2 2 मिलके 2 0, 3 5 और 3 2 मिलकर के 3 0 बना रहे हैं। अब देखिए मान लीजिए इसमें कोई भिन्न ऐसी आ जाती है, जैसे मान लीजिए दे दी गई सोलह बटे पच्चीस, फिर आपको दे दिया गया आठ बटे एक सौ पच्चीस, फिर आपको दे दिया गया पांच बटे आठ, फिर आपको दे दिया गया सात बटे सोलह, और फिर आपको दे दिया गया 3, ये दे दिया। अब आप देखिए इसमें इस 25 को जरूरत किसकी है, 4 की। 125 को जरूरत किसकी है, 8 की। 8 को जरूरत किसकी है, 125 की। 16 को किसकी जरूरत है, अच्छा इसको भी मैं लिख देता हूं, 125 गुणे 16 बराबर होता है, चूंकि 4 5 और 4 2 है तो 0 भी कितने बनेंगे, 4। तो 16 को किसकी जरूरत होती है, 625 की, और 5 को किसकी जरूरत होती है, 2 की। ठीक है, तो अब यहां पर इसके आधार पे 25 को किसकी जरूरत है, कलम चेंज कर लेता हूं मैं, 25 को जरूरत है 4 की, 125 को किसकी जरूरत है, 8 की, आठ को किसकी जरूरत है? एक सौ पच्चीस। सोलह को किसकी जरूरत है? छह सौ पच्चीस की। और पांच को किसकी जरूरत है? तो दो की। यहाँ ध्यान दीजिएगा, क्योंकि दो है तो यहाँ पर जीरो दो बनेंगे, यहाँ पर जीरो तीन बनेंगे, यहाँ पर जीरो आठ है तो तीन बनेंगे, सोलह है तो जीरो चार बनेंगे और पांच है तो जीरो एक बनेगा। अब आप देखिए सोलह चौके चौसठ, दो अंकों के बाद जीरो है मतलब दशमलव यहाँ पर लगेगा, ये हो जाएगा शून्य दशमलव छह चार। यहाँ है आठ अठाई चौसठ, तीन अंक के बाद है एक जीरो और लगाना पड़ेगा, वैल्यू ये हो जाएगी। फिर इसको देख लीजिए एक सौ पच्चीस पंचे छह सौ पच्चीस, तीन अंकों के बाद दशमलव है जीरो, दशमलव यहाँ लग जाएगा। इसको देख लीजिए चार अंक है तो सात पना पैंतीस, सात दूनी चौदह, चौदह और तीन सत्रह, सात छह बयालीस और एक तैतालीस, चार अंकों के बाद जीरो है, एक दो तीन चार, ये चार अंकों के बाद जीरो लगा दिया। यहाँ देखिए तीन दूनी छह, एक अंक के बाद जीरो है तो यहाँ। अब जब हम बैलेंसिंग करते हैं तब हमें करना क्या होता है, देखिए अगर मुझे दशमलव हटाने हैं तो हम क्या करते हैं, ये देखते हैं कि सबसे ज्यादा दशमलव कहाँ पर है। तो सबसे ज्यादा दशमलव इस पॉइंट पर है, तो इस पॉइंट पर दशमलव है तो मैं यहाँ पर, मैं इस पॉइंट पर दो जीरो लगाऊंगा, इस पॉइंट पर एक जीरो लगाऊंगा, इस पॉइंट पर एक जीरो लगाऊंगा, यहाँ चार है ही और यहाँ मैं तीन जीरो लगा दूंगा। अब सारे दशमलव हटा देते हैं तो ये संख्या कितनी बन गई, सिक्स फोर डबल जीरो। ये संख्या कितनी बन गई, सिक्स फोर जीरो। ये संख्या कितनी बन गई, छह हजार दो सौ पचास। ये संख्या कितनी बन गई, चार हजार तीन सौ पिछहत्तर। और ये संख्या कितनी बन गई, छह हजार। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा दोनों चीजें आ गई, फ्रैक्शन भी आ गया, डेसिमल भी आ गया। डेसिमल को कंपेयर करना हो तो आप एक बात याद रखिएगा, जितनी भी संख्याओं को कंपेयर करना है हम सबसे पहला काम ये करते हैं कि ये देखते हैं कि सबसे ज्यादा दशमलव कहाँ पर है, दशमलव के बाद सबसे ज्यादा अंक कहाँ पर है। जिस जगह पर है उतने ही दशमलव के बाद अंक हम सभी जगह कर देते हैं, ठीक है। और उसका करने का तरीका होता है जीरो लगाना। अब आप देखिए इस सवाल में ये इसमें सबसे बड़ी संख्या मुझे कौन सी दिख रही है, ये वाली दिख रही है। कौन सी दिख रही है, सोलह बटे पच्चीस। मतलब सोलह बटे पच्चीस जो है वो सबसे बड़ी संख्या है, ये सबसे बड़ी है सोलह बटे पच्चीस। फिर चौसठ सौ के बाद फिर कौन सी है, छह हजार, मतलब ओ सॉरी छह हजार दो सौ पचास। फिर अगली वाली कौन सी है, सात बटे सोलह, ठीक है। फिर आप देखिए छह हजार दो सौ पचास के बाद यहां पर छह हजार है, छह हजार मतलब कितना है, तीन बटे पांच। अब छह हजार भी हो गया, तीन संख्या हो गई, चौसठ हो गया, ये हो गया, ये हो गया, चार हजार तीन सौ पिछहत्तर इसका है सात बटे सोलह का, सॉरी मैंने उल्टा लिख दिया, छह हजार दो सौ पचास पांच बटे आठ का।
पाँच बटे आठ। अब ये कौन सी है? सात बटे सोलह, चार हजार तीन सौ पिछहत्तर इसका है। फिर इसके बाद ये कितना आया था? ये छह सौ चालीस था, छह सौ चालीस था, ठीक है। फिर इसके बाद सबसे लास्ट में एक दो तीन चार पाँच, जो सबसे छोटी संख्या है वो कौन सी है? आठ बटे एक सौ, ठीक है। ये आपका क्रम है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। मैं इसमें एक और लाइन भी खींच देता हूं चाहे तो, देखिए ये इसके लिए है, ये वाला इसके लिए है, ये वाला इसके लिए है, ये वाला इसके लिए है और ये वाला इस, ये लाइन मैंने खींच दी है क्योंकि वो थोड़ा सा आगे पीछे हो गया, ठीक है। तो जब कभी भी इस तरीके का कोई मामला आता है तो आपको करना क्या होता है, कुछ नहीं करिए, केवल ये बात याद रखिए कि किसको किसकी जरूरत है, जीरो लगाइए और जीरो लगा करके आप सवाल को आसानी के साथ हल कर सकते हैं, ठीक है। बात करते हैं अगले टाइप की। अगला टाइप हमें क्या कह रहा है, यदि किसी भिन्न में अंश के अंक छोटे हो तथा हरों के अंक बड़े हो तो अंशों का एलसीएम निकालते हैं, ठीक है। If in any fraction the numerator digits are small and the denominator digits are large, then the LCM of the numerators is calculated, ठीक है। देखिए कैसे क्या बोलना चाह रहा है। जैसे मान लीजिए कभी ऐसा आ जाए दो बटे सत्रह, तीन बटे उन्नीस, पांच बटे तेईस, चार बटे इक्कीस और सात बटे उन्नीस। अब इसको देखिए, यहां ना तो अंतर समान है, देखिए यहां पर अंतर कितने का है, पंद्रह का, यहां सोलह का, यहां अठारह का, यहां सत्रह का और यहां पर बाईस का। ये बात हो गई। और अगर मैं इसको देखूं तो ये भिन्नों का अंतर भी समान नहीं है, अलग अलग है और बहुत ज्यादा है। अगर मैं अंतर का भी एलसीएम निकालना चाहूं तो बड़ी दिक्कत है। दूसरा, भिन्न दो और पांच के गुणज में भी नहीं है, मतलब मैं इसको दशमलव में भी नहीं बदल सकता। ऐसी कोई भिन्न अगर आ जाती है तब हम इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, ये देखिए। तो इसमें मैंने बताया कि आपको इसका, इसको सात नहीं, मैं इसको एक काम करता हूं, इसको मैं छह कर देता हूं, ठीक है। देखिए दो तीन पांच चार छह, ठीक है। अब इसका जो एलसीएम है, इसका जो एलसीएम है वो कितना हो जाएगा, साठ। देखिए दो तीन और पांच का तो तीस आ रहा था, चार इसमें और जुड़ गया तो चार के लिए दो दो चाहिए, तो एलसीएम कितना हो गया, साठ। अब एलसीएम आपने इसका लिया है, मतलब अंश जो है वो सभी का कितना हो चुका है, न्यूमरेटर कितना हो चुका है, साठ। अब देखिए दो का भाग अगर मैं साठ में दूंगा तो तीस आएगा, तो तीस आएगा तो ये हो जाएगा सत्रह गुणे तीस, तो सत्रह तिया इक्यावन, मतलब इसकी वैल्यू है पाँच सौ दस, ठीक है। तीन का भाग मैं साठ में दूंगा तो बीस आएगा, तो उन्नीस गुणे बीस, मतलब इसकी वैल्यू हो जाएगी तीन सौ।
ठीक है, पांच का भाग अगर मैं साठ में दूंगा बारह आएगा, तो तेईस गुणे बारह, बारह त्याही छत्तीस, बारह दूनी चौबीस और तीन सत्ताईस। चार का भाग दूंगा पंद्रह आएगा, इक्कीस गुणे पंद्रह, पंद्रह एक कम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस और एक इकतीस। छह का भाग दूंगा दस आएगा, तो उनतीस गुणे दस, मतलब ये कितना हो जाएगा। अब यहां पर आपको एक बात बता दूं मैं, जब कभी भी किसी भी भिन्न में हर समान हो तो जो बड़े अंश वाली भिन्न है वो बड़ी होती है, छोटे अंश वाली भिन्न छोटी होती है। मतलब अंश बड़ा तो भिन्न बड़ी, और हर बड़ा तो भिन्न छोटी, उल्टा हर बड़ा तो भिन्न छोटी, हर छोटा तो भिन्न बड़ी। अब आप देख लीजिए यहां पर जो सबसे छोटी भिन्न है, सबसे छोटा जो हर है वो कौन सा है, दो सौ नब्बे। इसका मतलब क्या हुआ, दो सौ नब्बे, देख लीजिए, नहीं सॉरी दो सौ छिहत्तर, मतलब जो सबसे बड़ी भिन्न है वो कौन सी हो जाएगी, पांच बटे तेईस। देखिए यहां पर सबसे बड़ी भिन्न कौन सी हो जाएगी, पांच बटे तेईस सबसे बड़ी है। फिर दो सौ छिहत्तर के बाद कौन सा है, दो सौ नब्बे, मतलब अगली भिन्न कौन सी हो जाएगी, छह बटे उनतीस। फिर दो सौ छिहत्तर हो गया, दो सौ नब्बे हो गया, फिर कौन सी आ जाएगी, तीन सौ पंद्रह, तीन सौ पंद्रह मतलब चार बटे इक्कीस। फिर तीन सौ पंद्रह के बाद तीन सौ अस्सी, तीन सौ अस्सी मतलब तीन बटे उन्नीस, और जो सबसे छोटी भिन्न है वो कौन सी हो जाएगी, तो दो बटे, और यही आपके सवाल का जवाब है। ठीक है, कुल मिलाकर के अभी तक मैंने देखा, हम आप लोगों ने देखा अंतर समान है, अंतर असमान है, हर दो और पांच का गुणज है, और एक हमने देखा जिसमें हर की जो संख्याएं हैं वो अभाज्य या बड़ी संख्याएं हैं और अंशों की जो संख्याएं हैं वो छोटी संख्याएं हैं, उन्हें हम कैसे कंपेयर करेंगे। ठीक है, आइए देखते हैं अगले सवाल। देखिए अब देखिए यहां से हम सवाल स्टार्ट कर रहे हैं। सवाल आपको बोल रहा है निम्नलिखित को अवरोही क्रम में व्यवस्थित करें। अवरोही क्रम मतलब क्या हो रहा है, डिसेंडिंग ऑर्डर, मतलब इसको मैं ऐसे भी बोल सकता हूं घटते क्रम में, मतलब बड़ी संख्या को सबसे पहले लिखना है। अब आप देखिए ये किस मामले में है। देखिए यहां पर जो अंतर है ये वास्तव में ये लिखा हुआ है तीन सौ तिहत्तर बटे तीन सौ पिछहत्तर। अब आप लोग इसमें वो बताइएगा इसका फर्क कितने का है, दो का। यहां पर फर्क कितने का है, चार का। यहां पर फर्क कितने का है, छह का। यहां पर अंतर कितने का है, छह का। और यहां पर अंतर कितने का है, तीन का। अब मुझे इन्हीं का तो एलसीएम निकालना है, क्यों? क्योंकि अंतर अलग अलग है, अंतर अलग अलग है तो इन्हीं का मुझे एलसीएम निकालना पड़ेगा। तो अब आप देखिए चार, छह, छह और तीन का जो एलसीएम होगा वो एलसीएम कितना हो जाएगा, ठीक है।
दो चार छः छः और तीन का जो एलसीएम है बारह हो गया, ढाई के लिए चौबीस हो, चार तिहाई बारह, सॉरी बारह, ठीक है। अब आप देखिए मैंने आपको बताया कि ये जो अंतर है इसका भाग आपको उसमें देना है, क्योंकि एलसीएम आपने उसी का निकाला है। तो दो का भाग अगर मैं बारह में दूंगा तो छह आएगा, तो तीन सौ तिहत्तर गुणे छह, तो छह तिरिक अठारह, छह सते बयालीस और एक तैतालीस, छह तिरिक अठारह और चार बाईस, इसकी वैल्यू है बाईस सौ अड़तीस, ठीक है। चार का भाग मैं बारह में दूंगा तो तीन आएगा, तो nine nine three into three, three three जा नाइन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन और टू ट्वेंटी नाइन। छः का भाग दूंगा तो दो आएगा, तो पाँच सौ बानवे गुणे दो, दो दूनी चार, दो नाई अठारह, दो पंचे दस और ग्यारह। छः का दूंगा तो भी दो आएगा, तो तेरह सौ सैंतीस गुणे दो, दो सत्ते चौदह, दो तिहाई छः एक सात, दो तिहाई छः, दो एक कम दो। तीन का दूंगा तो चार आएगा, तो नौ सौ तेरह गुणे चार, चार तिहाई बारह, चार एक कम चार एक पाँच और चार नहीं है, ये आपकी वैल्यू आ गई। अब आपको कंपेयर वास्तव में इनको नहीं करना है, इनको करना है। अब आप देखिए इसमें जो सबसे छोटी, इसको किस क्रम में लिखना है, अवरोही क्रम में, मतलब घटते क्रम में। तो सबसे बड़ी संख्या को सबसे पहले लिखेंगे, तो सबसे बड़ी इसमें से हमें कौन सी दिख रही है, देखिए उनतीस, बाईस, उनतीस, ग्यारह, छब्बीस, छत्तीस, सबसे बड़ी मुझे ये दिख रही है। मतलब मामला क्या हो जाएगा, नौ सौ तेरह, सॉरी इसको कलर चेंज कर लेते हैं, नौ सौ तेरह बटे नौ सौ सोलह, ये सबसे बड़ी है, ठीक है। फिर छत्तीस के बाद कौन सी है, उनतीस, मतलब ये कौन सी हो जाएगी, ये हो जाएगी ये वाली नौ सौ तिरानबे वाली, तो नौ सौ तिरानबे बटे नौ सौ सत्तानबे। फिर उनतीस के बाद कौन सी हो जाएगी, छब्बीस वाली, मतलब फिर मामला कौन सा है, तेरह सौ सैंतीस बटे तेरह सौ तैतालीस। फिर कौन सी हो जाएगी, छब्बीस के बाद कौन सी हो जाएगी, बाईस वाली, तो बाईस वाली कौन सी है, तीन सौ तिहत्तर, तो तीन सौ तिहत्तर बटे तीन सौ पिछहत्तर। और सबसे लास्ट में जो सबसे छोटी है वो कौन सी हो जाएगी, पाँच सौ बानवे वाली, मतलब पाँच सौ बानवे बटे पाँच सौ अंठानबे। और यही आपके सवाल का जवाब है, ठीक है। अवरोही क्रम में ज्यादातर सवालों में आपसे सबसे बड़ी या सबसे छोटी संख्या पूछी जाती है। जानबूझ करके मैंने सवालों को इसलिए ऐसे लिखा है कि आपको एक एक बात पता रहनी चाहिए, ठीक है। बात कर लेते हैं अगले सवाल की। अगला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, देखिए अगला सवाल हमसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा आरोही क्रम में है। देखिए नंबर जब कभी भी इस तरह का सवाल आता है तो नंबर सेम देता है। अब आपको दिया क्या क्या है, दिया हुआ है सोलह बटे उन्नीस, फिर दिया हुआ है ग्यारह बटे चौदह, फिर दिया हुआ है सत्रह बटे।
ठीक है, अब आप देखिए यहां पर तीन का फर्क है, यहां पर तीन का फर्क है, केवल इन दोनों की बात पर अलग है। एक चीज मैं और आप लोगों को बता दूं, अगर केवल दो भिन्नें दी गई हैं, जैसे मान लीजिए पांच बटे सात है और मान लीजिए दी हुई है नौ बटे ग्यारह, इन दोनों में कौन सी बड़ी है, तो आपको कंपेयर करने के लिए तरीका ये रहेगा। तो ग्यारह पचे पचपन, सात नैया तिरसठ, मतलब नौ बटे ग्यारह, सॉरी ये तो अंतर समान हो गया तो ये तो वहीं से लग गई, नौ बटे तेरह ले लेते हैं, ये चार का है, तेरह पचे पैंसठ, सात नैया तिरसठ, अब ये वाली बड़ी है मतलब पांच बटे सात is greater than nine by thirteen. ठीक है, अब यहां पर आप देखिए, यहां पर जो डिफरेंस है वो कितने का है, तीन का, यहां पर तीन का और यहां पर पांच का, तो इसका जो एलसीएम है वो कितना हो जाएगा, पंद्रह। तीन का भाग में पंद्रह में दूंगा पांच आएगा, मतलब सोलह गुणे पांच, ये कितना हो गया अस्सी। फिर पांच आएगा तो ग्यारह गुणे पांच, मतलब ये कितना हो जाएगा पचपन। फिर तीन आएगा तो सत्रह गुणे तीन, ये कितना हो जाएगा इक्यावन। अब किस क्रम में, आरोही क्रम में, आरोही क्रम में लिखना मतलब सबसे छोटी सबसे पहले लिखी जाएगी, तो सत्रह बटे बाईस, इससे बड़ी है ग्यारह बटे चौदह और इससे बड़ी है सोलह बटे उन्नीस। ये आपका क्रम रहेगा। उत्तर है आपका ऑप्शन नंबर तीन। ठीक है, ये क्रम हो जाएगा। यहां पे चूंकि अगर मान लीजिए यहां सत्रह बटे उन्नीस कर दिया होता तो हमारे लिए कितना तीन का अंतर था, सत्रह बटे बीस कर दिया होता तो हमारे लिए बल्ले बल्ले हो जाती। तब हम क्या करते, तब हम कुछ नहीं करते। क्यों? क्योंकि अगर अंतर समान है अंश और हर का तो बड़े अंकों से बनी भिन्न बड़ी हो जाएगी और छोटे अंकों से बनी भिन्न छोटी हो जाएगी। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। देखिए अगला सवाल हमसे क्या कह रहा है, निम्नलिखित भिन्नों में से बृहत्तम कौन सा है। ठीक है, सवाल में जो आपको दिया गया है, देखिए अंश में दो सौ उन्नीस, दो सौ इक्कीस, दो सौ सत्रह, दो सौ पंद्रह। अंश क्या हो रहा है, देखिए पंद्रह, सत्रह, उन्नीस, इक्कीस। अंश क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, और जब अंश बढ़ता है तो भिन्न बढ़ती। तो यहां पर मैं ये कह सकता हूं, अगर मैं अंश की बात करूं बृहत्तम कौन सी, देखिए दो सौ पंद्रह, दो सौ पंद्रह से बड़ी कौन सी है दो सौ सत्रह, फिर उससे बड़ी कौन सी है दो सौ उन्नीस, और फिर सबसे बड़ी कौन सी है दो। यह है मामला। अब यहां आप देखिए तीन सौ सैंतीस, तीन सौ पैंतीस, तीन सौ उनतालीस, तीन सौ इकतालीस। अब यहां पर जो है देखिए जिसका हर छोटा हो वो भिन्न क्या होती है बड़ी, और जिसका हर बड़ा हो वो भिन्न क्या होती है छोटी। मैंने सबसे छोटी वाली सबसे पहले ली। अब देखिए इन सब में सबसे बड़ी कौन सी है थ्री थ्री नाइन, मतलब ये हो जाएगी, क्योंकि ये बड़ा है इसलिए छोटी होगी। फिर इसके बाद अगर मैं देखूं तो नहीं सॉरी थ्री फोर वन भी है, थ्री फोर वन। अब देखिए थ्री फोर वन के बाद फिर कौन सी है? Three three nine, three three nine, फिर इसके बाद कौन सी है? Three three seven, three three seven और सबसे लास्ट में है थ्री थ्री फाइव। ये किसके आधार पे मैंने किया है? ये किया है मैंने अंश के आधार पे, ये मैंने किया है हर के आधार पे। अंश छोटा था इसलिए ये छोटी है, अंश बड़ा था इसलिए ये छोटी है। अब आप देखिए सवाल को कितना सेट करके दिया है, इसने सवाल को ही इसी क्रम में दिया हुआ है। ये देख लीजिए, ये देख लीजिए, ये देख लीजिए। देखिए दो सौ उन्नीस के साथ दो सौ उन्नीस के साथ तीन सौ सैंतीस है, दो सौ इक्कीस के साथ तीन सौ पैंतीस है, दो सौ सत्रह के साथ तीन सौ उनतालीस है और दो सौ पंद्रह के साथ तीन सौ इकतालीस है। मतलब अब आपसे पूछा क्या है? बृहत्तम, मतलब which of the following is the largest. तो लार्जेस्ट कौन सी है? ये वाली दो सौ इक्कीस बटे तीन सौ पैंतीस। क्यों? क्योंकि यहां पर अंश दी गई भिन्नों में सबसे बड़ा है और हर दी गई भिन्नों में सबसे छोटा है। ठीक है, अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। बढ़िया सवाल था। देखिए सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी का योग। देखिए इसमें थोड़ा सा भिन्न का जोड़ घटाना भी करवा लिया। देखिए अब इसमें देखो आप चार बटे पाँच, पहले मैं लिख ही लेता हूँ, चार बटे पाँच, फिर है तेरह बटे पंद्रह, फिर है सत्रह बटे बीस, फिर है उन्नीस बटे पच्चीस। यहाँ पर देखिए एक का डिफरेंस, दो का डिफरेंस, तीन का डिफरेंस, छह का डिफरेंस, एक का डिफरेंस, दो का डिफरेंस, तीन का डिफरेंस, छह का डिफरेंस। तो इसका जो एलसीएम है एक दो तीन और छह का एलसीएम कितना हो जाएगा? छह। अब देखिए इसका करेंगे तो चार गुणे छह मतलब ये हो गई चौबीस, दो का भाग देंगे तीन आएगा तो तेरह गुणे तीन मतलब ये हो गया उनतालीस, तीन का भाग देंगे दो आएगा सत्रह गुणे दो ये हो गया चौंतीस, छह का एक ही आएगा तो उन्नीस गुणे एक मतलब ये हो जाएगी। अब आपसे बोल क्या रहा है? सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का योग। अब इसमें देखिए सबसे बड़ी कौन सी दिख रही है? मुझे ये वाली। सबसे छोटी कौन सी दिख रही है? मुझे ये वाली। मतलब पूरा मामला जो आपसे सवाल में पूछा गया है वो ये पूछा गया है कि आपको निकालना है तेरह बटे पंद्रह और प्लस सबसे छोटी कौन सी है? उन्नीस बटे पच्चीस। अगर मैं इसका एलसीएम लूंगा तो यहां से पांच दोनों में कॉमन है तो पांच तिहाई पंद्रह पना पचहत्तर, पंद्रह का भाग दूंगा पंद्रह पना पचहत्तर, तेरह पच्चे पैंसठ और प्लस पच्चीस तिहाई पचहत्तर, उन्नीस तिहाई संतावन, सात पाँच बारह, छः पाँच ग्यारह और एक बारह, ठीक है, बटे पिछहत्तर। यही इस सवाल का जवाब है, एक सौ बाईस बटे पचहत्तर। ये सबसे छोटी और सबसे बड़ी भिन्न के बीच का योग है। ठीक है, योग ही पूछा था ना, योग पूछा, ठीक है, अंतर भी पूछ सकता था, तो अंतर पूछ लेता तो आठ बटे पिछहत्तर आ गया होता। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की।
अगला सवाल देखिए, देखिए क्या बोल रहा है, सबसे बड़ी और सबसे छोटी का अंतर क्या है। यहां भी दोनों निकालनी है और सबसे बड़ी और सबसे छोटी का फर्क निकालना। देखिए सवाल क्या बोल रहा है, पांच बटे आठ, सात बटे बारह, एक बटे तीन और दो बटे पाँच। अब यहाँ देखिए डिफरेंस कितने का है, तीन का। यहाँ डिफरेंस कितने का है, पाँच का। यहाँ डिफरेंस कितने का है, दो का। यहाँ डिफरेंस कितने का है, तीन का। इसी का मुझे एलसीएम निकालना है तो तीन पाँच दो, तीन पाँच दो, इनका जो एलसीएम है, चूंकि दो तीन पाँच का अभी अभी आपने निकाला है, हो जाएगा तीस। तीन का भाग देंगे तीस में दस आएगा तो पाँच गुणे दस मतलब ये हो जाएगी पचास। अगला वाला, अगला वाला जो डाटा है वो कितना है, पाँच। पाँच का भाग देंगे छह आएगा, सात गुणे छह ये हो जाएगी बयालीस। दो का भाग देंगे पंद्रह आएगा, एक गुणे पंद्रह ये हो जाएगी पंद्रह। तीन का भाग देंगे दस आएगा तो दो गुणे दस ये कितनी हो जाएगी बीस। अब आपसे क्या बोल रहा है, सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी का अंतर। यहां देखिए सबसे बड़ी मुझे कौन सी दिख रही है, पचास। सबसे छोटी मुझे कौन सी दिख रही है, पंद्रह। मतलब सबसे बड़ी कौन सी है, पांच बटे आठ। सबसे छोटी मेरी कौन सी है, एक बटे तीन। अब अंतर में देखिए आठ और तीन का एलसीएम, इनका वही लेना पड़ेगा, ठीक है। क्या क्या लेना पड़ेगा भाई, इनका जो है चूंकि ये संख्या भाज्य है और इसमें कॉमन भी नहीं है तो दोनों को मल्टीप्लाई करना है, सीधा कर लीजिए। पांच तिहाई पंद्रह, आठ कम आठ बीच में माइनस का चिन्ह बटे चौबीस, पंद्रह में से आठ गया सात, उत्तर हो जाएगा सात बटे चौबीस और यही आपके सवाल का जवाब है, ठीक है, यही आपके सवाल का जवाब है। अब बात करते हैं हम अगले सवाल की। अगला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, देखिए <coughs> कौन सा भिन्न आरोही क्रम में है। देखिए जब कभी भी ऐसा सवाल आता है आरोही क्रम में है या अवरोही क्रम में है, तो यहां पर जो भिन्न है वो बदली नहीं जाती, किसी भी एक को लेकर के आप सवाल को हल कर सकते हैं। देखिए यहां कितना कितने का मामला है, देखिए यहां पर मामला है सात बटे नौ, फिर है नौ बटे ग्यारह, फिर है ग्यारह बटे तेरह। अब यहां देख लीजिए सभी में डिफरेंस दो का है, तो अब सभी में डिफरेंस अगर दो का है, आरोही क्रम में लिखना है मतलब असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है, मतलब बढ़ते क्रम में लिखना है, तो अब बढ़ते क्रम में अगर मुझे लिखना है तो सबसे बड़े अंकों से बनी भिन्न बड़ी होगी और सबसे छोटे अंकों से बनी भिन्न छोटी होगी। मतलब ग्यारह बटे तेरह, सॉरी आरोही क्रम में लिखना है तो सबसे छोटे को सबसे पहले, तो सात बटे नौ ये लिखी ही है वैसे, नौ बटे ग्यारह और ग्यारह बटे तेरह, यही आपके सवाल का जवाब हो जाएगा। दिया हुआ है आपको ऑप्शन नंबर एक, ठीक है।
बात कर लेते हैं अगले सवाल की। देखिए अगला क्वेश्चन हमसे क्या करा, कौन सा आरोही क्रम में है। अब यहां भी आप देख लीजिए कितनी संख्या है, सात बटे ग्यारह, फिर कितना है आठ बटे तेरह, फिर कितना है नौ बटे चौदह, फिर कितना है ग्यारह बटे पंद्रह। यहां पर अंतर कितने का है, चार का, यहां पर पांच का, यहां पर पांच का, यहां पर चार का, अंतर अलग अलग है, इसलिए इसका एलसीएम हो जाएगा बीस। <coughs> चार का भाग दूंगा पांच आएगा, सात गुणे पांच पैंतीस, पांच का भाग दूंगा चार आएगा, आठ गुणे चार बत्तीस, पांच का भाग दूंगा चार आएगा, नौ गुणे चार छत्तीस, चार का भाग दूंगा पांच आएगा, ग्यारह गुणे पांच पचपन। अब <clears throat> आपसे किस क्रम में पूछा है, आरोही, असेंडिंग ऑर्डर में। सबसे छोटी वाली को सबसे पहले ले लीजिए। ठीक है, इनमें सबसे छोटी कौन सी है, बत्तीस, मतलब मामला रहेगा आठ बटे तेरह का। फिर आठ बटे तेरह के बाद फिर कौन सी है, पैंतीस, मतलब सात बटे ग्यारह का। फिर पैंतीस के बाद कौन सी है, छत्तीस, मतलब नौ बटे चौदह का, और सबसे बड़ी हो जाएगी ग्यारह बटे का। इस क्रम में जो लिखी हुई है वही आपका उत्तर है। आठ बटे तेरह नहीं है, ठीक है, आठ बटे तेरह सबसे पहले किसी में नहीं है, सबको सात बटे ग्यारह से शुरू किया है, मतलब उत्तर हो जाएगा नन ऑफ these. ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। देख लीजिए अगला क्वेश्चन फिर वही है, आरोही क्रम में। देखिए दो दो एक एक, दो दो एक एक, ठीक है। जब दो दो एक एक का मामला है तो यहां पे पहले हम भिन्न को लिख लेते हैं। भिन्न को अगर मैं लिखूं तो क्या हो जाएगा मामला, देखिए तेरह बटे पंद्रह दो का फर्क, ग्यारह बटे तेरह दो का फर्क, सात बटे आठ एक का फर्क, आठ बटे नौ एक का फर्क। यहां दो का डिफरेंस, दो का डिफरेंस, एक का डिफरेंस, एक का डिफरेंस, एलसीएम इसका दो ही होगा। अब देखिए दो है <clears throat> तो दो एक कम दो, तेरह एक कम तेरह, दो है एक ही आएगा, ग्यारह गुणे एक ये कितना हो जाएगा ग्यारह, दो है तो सात गुणे दो कितना हो जाएगा चौदह, दो है तो आठ गुणे दो कितना हो जाएगा सोलह। अब यहाँ पे देखिए सबसे पूछा क्या है, आरोही क्रम, मतलब सबसे छोटी को सबसे पहले लेना है, तो ग्यारह बटे तेरह, फिर ग्यारह के बाद कौन सी है तेरह, तो फिर तेरह बटे पंद्रह, फिर कौन सी है, फिर कौन सी है सात बटे आठ, और सबसे लास्ट में है आठ बटे, ठीक है। वैसे आप एक चीज का पता कर सकते थे, देखिए यहां पर फर्क दो का है इन दोनों में, और इन दोनों में फर्क एक का है। सबसे छोटी और सबसे बड़ी पता की जा सकती थी। देखिए अंतर इसमें क्या था, कम था, ये ज्यादा हो जाएगी, मतलब ये चौदह और सोलह होने वाली, ठीक। यहां से आप देख सकते थे मामले को। और यहां पर फर्क कितने का है, दो दो का है, ठीक है। तो अब यहां पर जिसका अंतर कम होता है वो संख्या बड़ी होती है, ठीक है। तो ये देखिए दोनों बड़ी है, जिसका अंतर ज्यादा होता है वो संख्या छोटी होती है, देखिए जो ज्यादा है। अब आप इसको देख लीजिए, ग्यारह बटे तेरह, तेरह बटे पंद्रह, सात बटे आठ, आठ बटे नौ, ये क्रम दिया गया है ऑप्शन नंबर दो में। ये क्रम दिया गया है किसमें, ऑप्शन नंबर दो में। बात कर लेते हैं अगले सवाल की। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, फिर वही बात है <clears throat> बढ़ते क्रम में तीन तीन पाँच। ठीक है, इस सवाल को आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको आप लोग खुद लगाइए। इसमें देखिए, देखिए पी क्यू और आर, आ, ये सवाल सवाल देखिए कैसे आया है। पी बराबर कितना है, पी बराबर है तीन बटे ग्यारह, क्यू बराबर है एक बटे चार और आर बराबर है चार बटे। यहां मैंने आपको क्या बोला, यहां मैंने आपको क्या बोला कि अगर नीचे वाली संख्याएं बड़ी हो ऊपर वाली संख्याओं का एलसीएम ले लीजिए। अब ऊपर वाली संख्याएं कौन सी है, तीन एक और चार, मैं इसका एलसीएम लूंगा तो इसका एलसीएम हो कितना जाएगा बारह। अब देखिए सारी संख्याएं बारह हो गई। ठीक, तीन चौके बारह तो ग्यारह गुणे चार मतलब ये हो गई चौवालीस। ठीक है, एक बारह ही आएगा तो चार गुणे बारह ये हो गई अड़तालीस। ठीक है, चार त्याई बारह तो पंद्रह गुणे तीन ये हो गई पैंतालीस। अब जो बड़ी है वो छोटी होगी। अब इसमें आपसे बोल क्या रहा, देखिए इसमें अगर मैं देखूं तो सबसे बड़ा कौन सा है, अड़तालीस, मतलब क्यू जो है वो सबसे छोटी है। ठीक है, फिर दूसरे नंबर पे कौन सा है, पैंतालीस, फिर इसके बाद कौन सी है, आर, और सबसे बड़ी कौन सी है, ठीक है, तीन चार बारह, सबसे छोटी यही होगी, हाँ ठीक है, एक बटे चार, क्यू आर पी उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर। देखिए ये तरीका कितना कारगर है। अगर आप इसको लेते ग्यारह चार और पंद्रह को, तीनों को मल्टीप्लिकेशन करना तो कुछ भी कॉमन नहीं है। ग्यारह तो ऑलरेडी कौन सी डिजिट है, प्राइम नंबर है, तो जब प्राइम नंबर है और चार किसी में कॉमन है भी नहीं तो आपको मल्टीप्लाई करना है। बात कर लेते हैं अगले सवाल की। अगला क्वेश्चन देख लीजिए आप, तीन बटे पाँच, दो बटे तीन, तीन बटे चार दी गई हो तो हम कह सकते, देखिए यहां भी एक का फर्क, यहां भी एक का फर्क, यहां भी। तो जब ऐसा है तो सबसे बड़े, सॉरी यहां पर दो का फर्क है, सॉरी सॉरी यहां पे दो का फर्क है, इसका एलसीएम कितना हो जाएगा दो। तो अब इसका गुणा करेंगे तो ये कितना जाएगा तीन, यहां पे एक दूनी दो, दो दूनी चार, एक दूनी दो, तीन दूनी छह। अब इसमें पूछ क्या रहा है, हम कह सकते हैं मतलब सबको किसमें लिया हुआ है इसने, डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो डिसेंडिंग ऑर्डर में लेंगे तो सबसे पहली तो ये है तीन बटे चार, फिर कौन सी है दो बटे तीन, और फिर कौन सी है तीन बटे, देख लीजिए तीन बटे चार, फिर दो बटे तीन, फिर तीन बटे पांच, उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर। ठीक है, <clears throat> बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला सवाल हमसे क्या करा, देखिए छह बटे सात, ग्यारह बटे तेरह, नौ बटे तेरह, तीन बटे पांच। देखिए सवाल क्या क्या दिया हुआ है, छह बटे सात, फिर ग्यारह बटे तेरह, फिर नौ बटे तेरह, फिर तीन बटे पांच और फिर नौ बटे ग्यारह। देखिए यहाँ एक का फर्क, यहाँ दो का फर्क, यहाँ चार का फर्क, यहाँ दो का फर्क, यहाँ का फर्क। इसका जो एलसीएम है वो कितना हो जाएगा चार, चार हो जाएगा, मतलब छह गुणे चार, इसकी वैल्यू है चौबीस, दो दूनी चार तो ग्यारह गुणे दो, इसकी वैल्यू है बाईस, चार एक ही आएगा, नौ गुणे एक इसकी वैल्यू है नौ, दो दूनी चार तो तीन दूनी छह, दो दूनी चार, तो नौ दूनी अठारह। अब आपसे बोल क्या रहा है, बोल क्या रहा है, आरोही क्रम में, बढ़ते क्रम में लिखना है। तो सबसे छोटी कौन सी है भाई, ये वाली है, तो तीन बटे पाँच, ठीक है। फिर इससे बड़ी कौन सी है, नौ वाली है, तो फिर नौ बटे तेरह। फिर इससे बड़ी कौन सी है, छह और नौ से बड़ी फिर कौन सी है, अट्ठारह है, तो फिर नौ बटे ग्यारह। फिर अट्ठारह के बाद कौन सी है, बाईस है, तो ग्यारह बटे तेरह। और फिर कौन सी है, छह बटे सात। ये सवाल हो गया। अब आप देख लीजिए, तीन बटे पांच के बाद नौ बटे तेरह आना चाहिए, तीन बटे पांच के बाद नौ बटे तेरह आना चाहिए, छह बटे सात किसी में भी नहीं दिया हुआ है, किसी में भी नहीं दिया हुआ है। तीन बटे पाँच, ये एक, अच्छा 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 अच्छा, sorry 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 sorry, तीन बटे पाँच, नौ बटे ग्यारह, नौ बटे तेरह, नौ बटे तेरह के बाद नहीं, नौ बटे तेरह फिर नौ बटे ग्यारह, ये उल्टा हो गया है, नौ बटे तेरह, नौ बटे ग्यारह, यही उल्टा हुआ है। फिर ग्यारह बटे तेरह, फिर छः बटे सात, ये है मामला। ये इसको प्रिंटिंग मिस्टेक में आप डाल दीजिएगा, ठीक है। वास्तव में ये मामला ये है और ये ये, ठीक है। बात करते हैं अगले सवाल की। ओह साथियों, इस क्वेश्चन के साथ ही हमारा आज का ये सेशन खत्म होता है। भिन्नों की तुलना से संबंधित लगभग लगभग सारे सवाल और लगभग लगभग सारे फैक्ट्स मैंने आपके सामने रख दिए, और सारे सवालों का जितने भी फैक्ट्स आपने पहले पढ़े उन सारे फैक्ट्स का इस्तेमाल भी आपने देख लिया। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और जुड़े रहें हमारे साथ। सुनिश्चित करें अपनी एक सीट railway में। मिलते हैं कल एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।